गुड इवनिंग दोस्तों, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि लीवर की बीमारी होने से लेकर के लीवर की बीमारी बढ़ने तक क्या-क्या स्टेजेस होते हैं और लीवर की बीमारी होने के बाद कौन सी स्टेज तक हम उस लीवर को फिर से एक बार नॉर्मल बना सकते हैं। तो ओवरऑल लीवर की बीमारी के स्टेजेस और उसके Recovery के चांसेस, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में आगे बात करने वाले हैं। सबसे पहली बात, जब किसी भी व्यक्ति में लीवर की बीमारी की शुरुआत होती है, जो फर्स्ट स्टेज होती है उसके अंदर उस व्यक्ति के बॉडी में जो फैट है वो फैट उस लीवर के, उस व्यक्ति के लीवर के अंदर जा कर के डिपॉजिट होने लगता है। तो फैट डिपॉजिट होने की वजह से उस लीवर का साइज़ बढ़ने लगता है, जैसे उस लीवर का आकार बढ़ जाता है, जिसको hepatomegaly ऐसे भी कहा जाता है। तो ये लीवर की बीमारी की सबसे पहली स्टेज होती है hepatomegaly. इसके बाद होती है लीवर की बीमारी की दूसरी कंडीशन, जिसके अंदर होता क्या है कि उस पेशेंट के लीवर के अंदर जो भी फैट डिपॉजिट्स हैं उन फैट डिपॉजिट्स की वजह से उस पेशेंट के लीवर को सूजन आने लगती है और इस कंडीशन को हम hepatitis इस नाम के, इस नाम से जानते हैं। और hepatitis liver ख़राब होने के इस रास्ते में दूसरा पड़ाव या फिर दूसरी स्टेज होती है, जिसके अंदर उस पेशेंट के लीवर को काफ़ी ज़्यादा सूजन आ जाती है और ये एक टेम्प्रेरी कंडीशन होती है, मतलब कि hepatitis की कंडीशन उस पेशेंट में काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक नहीं रहती है। अगर हम उस व्यक्ति को सही समय पर ठीक से ट्रीट करें, दवाइयाँ दें, इसके साथ साथ उस पेशेंट को कौन सी चीज़ें खाने पीने में लेनी है, कौन सी नहीं लेनी है, इन सब चीज़ों के बारे में गाइड करें और वो व्यक्ति अगर ठीक से इस सब चीज़ों को फॉलो करे तो hepatitis की बीमारी पूरी तरह से ठीक हो सकती है। जब किसी भी व्यक्ति में hepatitis हो जाता है तो hepatitis से ठीक होने के बाद उस पेशेंट के लीवर में काफ़ी जगह पे स्कार्स बन जाते हैं। तो इस कंडीशन को हम फाइब्रोसिस ऐसे बोलते हैं। तो liverfibrosis है जो कंडीशन है ये काफ़ी हद तक रिवर्सिबल होती है, मतलब कि लीवर का फाइब्रोसिस होने के बाद भी उस पेशेंट के लीवर को फिर से एक बार पहले जैसा हेल्दी बनाया जा सकता है। इसके बाद किसी भी लीवर के पेशेंट के अंदर अगर liverfibrosis हुआ है तो फाइब्रोसिस के वजह से उस पेशेंट के लीवर के अंदर जो स्कार्स बन जाते हैं वो अगर परमानेंट है तो वो स्कार्स परमानेंट होने की वजह से उस पेशेंट में livercirrhosis हो जाता है। तो ये livercirrhosis जो है ये पूरी तरह से इरिवर्सिबल कंडीशन होती है, मतलब एक बार अगर किसी भी व्यक्ति में livercirrhosis हो जाता है तो फिर उस पेशेंट के लीवर को हम फिर से एक बार पहले जैसा हेल्दी नहीं बना सकते। तो सिरोसिस पूरी तरह से ठीक होने वाली बीमारी नहीं है और सिरोसिस एक परमानेंट कंडीशन है जिसके वजह से उस पेशेंट का लीवर फिर से एक बार पहली तरह से काम नहीं कर पाता, जिसकी वजह से उस पेशेंट में काफ़ी साइंस और सिम्टम्स आने लगते हैं और वो पेशेंट एक तरह से आप मान सकते हो कि वीक बन जाता है। और इसके बाद जो लीवर की बीमारी में फाइनल स्टेज होती है वो होती है liverfailure. तो liverfailure की कंडीशन के अंदर उस व्यक्ति का लीवर जो भी रिक्वायरमेंट्स होते हैं बॉडी की उन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल नहीं कर पाता और अपना काम ठीक से नहीं कर पाता। इसकी वजह से उस व्यक्ति के बॉडी के अंदर काफ़ी ज़्यादा सीवियर साइंस और सिम्टम्स दिखाई देने लगते हैं और liverfailure की जो कंडीशन होती है वो हमेशा देखा जाता है कि वो जानलेवा होती है, उसकी वजह से उस पेशेंट की जान भी जा सकती है। So liver failure is a life threatening condition. और किसी किसी पेशेंट में देखा जाता है कि स्वेलिंग, लिवर को स्वेलिंग आने के बाद hepatitis होना या फिर फाइब्रोसिस होना, उसके बाद सिरोसिस होना और फाइनली liverfailure होना, ये सब चीज़ें ग्रेजुअली हो सकती हैं। तो लिवर की इस तरह के बीमारी को डायग्नोस करने के लिए सबसे पहले तो आप अपना लिवर फंक्शन टेस्ट करा लेना चाहिए। लिवर फंक्शन टेस्ट करा लेने के बाद अगर आपको उसमें कुछ प्रॉब्लम लगता है तो आप आपका सोनोग्राफी करा सकते हो। सोनोग्राफी करने के बाद ही पता चलता है कि लिवर को बीमारी है या फिर नहीं है, और अगर लिवर की कोई बीमारी है तो इसमें से अभी कौन से कंडीशन में है, मतलब अगर अभी स्वेलिंग hepatitis हुआ है या फिर फाइब्रोसिस हुआ है या फिर सिरोसिस हुआ है या फिर लिवर की फेलियर की कंडीशन हो चुकी है, तो इसमें से कौन सी कंडीशन में आपका लिवर अभी है ये सोनोग्राफी करने के बाद ही पता चलेगा। इसके साथ साथ हम इस कंडीशन को डायग्नोस करने के लिए लिवर बायोप्सी भी कर सकते हैं। तो ओवरऑल लिवर की टेस्टिंग करने के बाद जब पता चलता है कि लिवर की बीमारी अभी कौन सी स्टेज में है, कौन सी कंडीशन में है, तो उसके अनुसार उस व्यक्ति को ट्रीटमेंट दी जा सकती है उस व्यक्ति के लिवर को फिर से एक बार हेल्दी बनाने के लिए। लिवर की बीमारी में जब तक फाइब्रोसिस नहीं हो जाता तब तक वो बीमारी रिवर्सिबल होती है, मतलब उसको हम फिर से ठीक कर सकते हैं। लेकिन एक बार उस व्यक्ति में अगर livercirrhosis हो गया या फिर liverfailure हो गया तो फिर तो फिर उस व्यक्ति को हम किसी भी हाल में पूरी तरह से ठीक नहीं कर सकते। तो शॉर्टली हमने आज इस वीडियो में बात की है कि लिवर की जो बीमारियां होती हैं और इन बीमारी के जो स्टेजेस होते हैं, मतलब लिवर ख़राब होने के जो स्टेजेस होते हैं, इनके बारे में। तो अगर आपके इसके विषय में कुछ डाउट्स है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। Thanks for watching this video till the end. Thank you very much.